हमेशा नॉर्मल टेंप्रेचर वाले गिरते हुए पानी में अपने जले हुए भाग को पांच मिनिट तक लगातार रखें ना कि बहुत जादा ठंडे पानी में अब पांच मिनिट बाद इस ठंडे की ये पाट को किसी साफ और सुखे कपड़े से कवर करें अब पूरी तरीकी से ठंडा हो जाने पर जले हुए पाट पर कोई भी मॉस्टराइजिंग लोशन या एलोवेरा लगाएं इसके ठीक बाद इस जले हुए पाट को प्रेशर और रगट से बचाने के लिए इसकी साफ सुथ्री और ड्राय पट्टी से ड्रेसिंग करें यदि दर्द और सुजन जादा है तो जलने वाले को आईबू बूफेन या ऐसी टो मिनाफेन के टैबलेट दें जो आपके गर पर हमेशा होनी चाहिए और याद रखे कि इसके साथ टिटनस का टीका लगवाना ना भूले क्योंकि चाहे बर्ण छोटा है लेकिन फिर भी एक खतरनाक बैक्टरियल इंफेक्शन तक पहुँच सकता है